नमस्कार दोस्तों, हरियाणा में जो अभी Ayushman Card बनाए जा रहे हैं, परिवार पहचान पत्र से फैमिली आईडी से जो Ayushman Card बनाए जा रहे हैं, उसकी लिस्ट में आपका नाम आया है या नहीं आया है, आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं। दोस्तों, उससे पहले मैं बता दूं, जो ये Ayushman Card है सरकार की तरफ से बिल्कुल जो है सभी के लिए बनवाए जा रहे हैं, जिसका भी लिस्ट में नाम आया है और जिसका लिस्ट में नाम आया है उसको पाँच लाख रुपए तक का जो है सरकार की तरफ से कोई भी यदि परिवार में बीमार हो जाता है तो उसका पाँच लाख तक का मुफ्त इलाज जो है सरकार की तरफ से करवाया जाता है और परिवार के सभी सदस्यों का अलग अलग ये आपका Ayushman Card बनाया जा रहा है। तो दोस्तों, लिस्ट में आपका नाम आया है या नहीं आया है कैसे चेक करना है, ये वेबसाइट का लिंक है, मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। लेकिन उससे पहले जो है आपको भी ये वीडियो पूरी एक बार देख लेनी है किस तरीके से आप चेक करेंगे। इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर लिंक जो तीन बिंदियाँ आपको दिख रही है इस पर क्लिक करना है और डेस्कटॉप मोड पे आपको यहाँ पर ओके कर लेना है। ये यहाँ पर मैंने पहले ही ओके कर रखा है तो ये आपको ओके होना चाहिए। उसके बाद फिर यहाँ पर तीन लाइन आपको दिख रही है, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन दिखेंगे। इसमें एक ऑप्शन आपको दिख रहा है बेनिफिशरी डाटाबेस, इस पर आपको जो है क्लिक करना है। ये सभी आप mobile से भी कर सकते हैं, मैं mobile से ही आपको करके बता रहा हूँ किस तरीके से आपको करना है। ये वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको जो है रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट यहाँ पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको जो है आपका mobile नंबर यहाँ पर एंटर करना है और ओटीपी आपके पास आएगा। मैं एक mobile नंबर यहाँ पर डाल के दिखा रहा हूँ आपको। ये mobile नंबर जब आप डालेंगे तो आप जो है डायरेक्ट इसको गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ओटीपी आपके mobile पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर कर देना है, six double eight double four one. जैसे आप साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और ये हर बार आप नए तरीके से लॉगिन कर सकते हैं। कोई भी mobile नंबर जो आपके पास है उससे आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आप शहर से बिलोंग करते हैं या गांव से बिलोंग करते हैं, आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको अपना हरियाणा राज्य सेलेक्ट करना है, यहाँ पर हरियाणा। उसके बाद जो भी डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट करनी है। उसके बाद जिस ब्लॉक में आपका गांव आता है या शहर जो आपका आप एमसी एरिया में आते हैं या ब्लॉक एरिया में आते हैं तो आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पर आपका गांव सिलेक्ट कर लेना है। पूरे गांव की लिस्ट जो है आपको यहाँ पर शो करेगी। आप इसको जो है कई बार यहाँ पर वेबसाइट में भी दिक्कत होती है, जो आप कई बार चेक करते हैं तो डाटा <clears throat> नॉट अवेलेबल ऐसा कुछ दिखाता है, तो आप उसमें जो है दोबारा से उसको प्रोसेस ज़रूर करके देखें।
यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे जो मैंने यहाँ पर बाबरपुर गांव का जो है नाम लिखा है, तो उसमें पूरे गांव की जो है लिस्ट यहाँ पर आ गई है। और इस तरीके से आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं पूरे गांव की लिस्ट। और इसी तरीके से आप एमसी एरिया का भी चेक कर सकते हैं। ये सभी ऑप्शन है, सभी अलग अलग लिस्ट दी गई है। और इसके साथ आप यहाँ पर जो है अपनी जो लिस्ट दी गई है पीडीएफ में या एक्सेल डिटेल में भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। पूरी लिस्ट आपकी यहाँ पर आ जाएगी। यदि आप अर्बन से बिलोंग करते हैं तो अर्बन पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अर्बन के बेस पर आप दोबारा से यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको दोबारा से प्रोसेस करना पड़ेगा और आप अर्बन और रूरल सभी की लिस्ट इस तरीके से चेक कर सकते हैं। फिर आपको नाम वाइज यहाँ पर चेक कर लेना, नाम है, पिता का नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, मेल फीमेल, मदर का नाम है, सभी डिटेल यहाँ पर दी गई है, तो सभी का आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों सभी तरह की जानकारी के लिए जो है आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और कोई भी क्वेरी है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स ओपन है, कमेंट आप ज़रूर करें। धन्यवाद।